हेलो फ्रेंड्स, क्या आप लोगों के भी स्कॉलरशिप के फॉर्म भरते समय कुछ ऐसा एरर आ रहा है? आपकी भी सर्वर में प्रॉब्लम हो रही है, आप भी स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं फिलअप कर पा रहे हैं, तो बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपके स्कॉलरशिप के फॉर्म भरते समय ये एरर आ रहा है we're sorry, तो आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये सर्वर एरर है और ये सॉल्व कैसे होगा वो भी मैं अपने इसी वीडियो में बताऊंगा कि इसका सर्वर एरर ये कैसे सॉल्व होगा, आप आगे फॉर्म कैसे भर सकते हैं। तो देखो, मैं आपको बता दूं कि स्कॉलरशिप की जब आप वेबसाइट ओपन करते हैं, आप फॉर्म को लॉगिन करते हैं, तो ज़्यादातर होता है कि लॉगिन करते समय ऐसा एरर आता है। तो ये सॉल्व कैसे होगा, ये एरर के बाद आप फॉर्म कैसे भर पाएंगे, आप फॉर्म भर पाएंगे ये आप समझ लीजिए, मैं पहले ही आपको बता देता हूं, आप फॉर्म भर पाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ये एरर आने के बाद आप फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे, आप फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, लेकिन कैसे फिलअप कर पाएंगे वो आपको स्टेप बाय स्टेप समझना पड़ेगा। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि स्कॉलरशिप का फॉर्म यदि आप फिलअप कर रहे हैं तो आपके स्कॉलरशिप आनी भी चाहिए। तो स्कॉलरशिप आएगी कैसे? स्कॉलरशिप लाने के लिए आपको सही तरीका यूज करना होगा। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, मैं अपने पिछले वीडियोज में भी बता चुका हूं कि स्कॉलरशिप का आप फॉर्म सही से फिलअप करेंगे तो आपकी स्कॉलरशिप आएगी। यदि आपकी स्कॉलरशिप फिर भी नहीं आ रही है, आपके स्टेटस में कोई एरर आ रहा है, स्कॉलरशिप के स्टेटस में कोई एरर आ रहा है, तो आप हमसे कमेंट करके पूछिए, मैं उससे रिलेटेड वीडियो बनाऊंगा। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं, मैं अपने सारे वीडियो पब्लिक नहीं करता हूं, कुछ वीडियो मैं प्राइवेसी लगाकर पोस्ट करता हूं, तो मेरे वो वीडियो वही लोग देख सकते हैं जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हो। तो यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाले नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि मैं एक फॉर्म को लॉगिन करने की कोशिश करता हूँ। तो जब मैं उस फॉर्म को लॉगिन करूंगा, लॉगिन करने के बाद में वो एरर आएगा, उसके बाद में मैं क्या करूंगा वो आप ध्यान से देखिएगा। इस एरर को दूर करना है। ज़्यादातर स्टूडेंट्स यहाँ से विंडो क्लोज करके बंद कर देते हैं, बोल देते हैं सर्वर एरर है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। यहाँ पर आपको क्या करना है वो आपको स्टेप बाय स्टेप समझना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर click here to home page ऐसे लिखा हुआ है यहाँ पर, या इसी प्रकार से लिखा होगा कि आप यहाँ पर क्लिक करके होम पेज पर जा सकते हैं। तो यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे तो कुछ ऐसी विंडो आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आपको एक रीलोड वाली बटन दिखाई देगी। इस रीलोड वाली बटन पर आप दो तीन बार क्लिक करते हैं तो उसके बाद फिर सेम ऐसे रीलोड रीलोड लिख के आता है, लेकिन आप उसके बाद क्लिक करना बंद बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ऐसे आपकी भी विंडो ओपन हो जाएगी। जब आप कंटिन्यू उस पर चार पांच बार छह बार आप क्लिक करते रहेंगे तो ऐसे विंडो ओपन हो जाएगी। और उसके बाद आप देखिए, मैं फॉर्म को लॉगिन कर रहा हूं और फॉर्म लॉगिन होगा। इसके बाद में आप फॉर्म को ऐसे लॉगिन कर लीजिएगा। आप यदि रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आप रजिस्ट्रेशन करना शुरू कर दीजिएगा।
वहां पर वो सर्वर एरर था, लेकिन वो सर्वर एरर का एक क्रॉस भी है, वो मैंने आपको बता दिया कि यदि वो सर्वर एरर आ रहा है तो आपको कैसे करना है। तो इसी तरीके से आप लोग स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप करेंगे। यदि कोई भी परेशानी हो रही है आप हमसे कमेंट करके पूछे, आपका भाई है आपके रिप्लाई करने के लिए। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए best of luck, good bye, धन्यवाद, जय हिंद।